आगामी 12 अगस्त को संभागीय मुख्यालय सागर में पहली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगमन को लेकर तैयारियों का सिलसिला युद्ध स्तर पर जारी है। उल्लेखनीय है कि नपा मकरोनिया के बड़तुमा में लगभग 100 करोड़ की लागत से बनने वाले संत शिरोमणि रविदास महाराज के विशाल मंदिर का भूमि पूजन कार्यक्रम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया जाना माना जा रहा है। प्रदेश भाजपा के आह्वान पर एक ओर जिला स्तर पर तैयारियों व मीटिंगों का दौर प्रतिदिन जारी है, वहीं पीएम के सभा स्थल पर जिले के भाजपा विधायकों, उच्च पदाधिकारियों और जिले के आला अधिकारियों का प्रतिदिन निरीक्षण भी जारी है। उल्लेखनीय है कि विगत दिनों नरयावली विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रदीप लारिया, सागर कलेक्टर व एसपी द्वारा भी सभा स्थल की तैयारियों का मौका मुआयना किया जा चुका है। इसके साथ ही प्रदेश के मंत्री और सागर जिले के प्रभारी मंत्री अरविंद सिंह भदौरिया भी पीएम मोदी के सागर जिले में आगमन को लेकर जिला भाजपा को निर्देशित कर कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए प्रयासरत हैं। सागर शहर की मुख्य सड़कों व स्मार्ट सिटी के निर्माण कार्यों की बात की जाए तो पीएम मोदी के आने से पहले ही इनके निर्माण कार्यों में तेजी आने के साथ ही पूर्ण हो चुके निर्माण कार्यों में सुंदरता का दौर जारी है। सोमवार की बात करें तो नगर निगम के सामने स्मार्ट सिटी द्वारा बनाई गई रोड के बीचों बीच रेलिंग पर पौधारोपण का कार्य भी प्रारंभ हो चुका है। वहीं दूसरी ओर सागर झील पर बन रहे ब्रजवा रिंग रोड में भी पिछले कुछ दिनों में निर्माण कार्य ने तेज रफ्तार पकड़ ली है। इसके साथ ही मुख्य मार्गों की बात की जाए तो नगर निगम सागर से परकोटा तक आने वाले मार्ग पर गड्ढे व कई और नालियों का निर्माण कार्य भी अभी अछूता है, जो कि पीएम के आने तक पूर्ण होने की गुंजाइश गुजारिश भी कम रखता है। अब देखना है कि नगर निगम स्मार्ट सिटी द्वारा कैसे पीएम के आने के पूर्व व्यवस्थाओं को पूर्ण किया जाएगा। सागर शहर की जनता जानती है कि विगत वर्ष 2022 में सीएम शिवराज सिंह चौहान के आने से पूर्व सागर शहर की सुंदरता के साथ ही तला तीन मड़िया से परकोटा तक आने वाले सैकड़ों गड्ढों को छुपाने के लिए रातों रात सड़क का निर्माण कार्य किया गया था। उसी की तर्ज पर अब स्मार्ट सिटी द्वारा निर्माण कार्यों में तेजी का दौर जारी है। ज्ञात हो कि यह तो सागर शहर के प्रमुख स्थल हैं। कुछ बाड़ों में जाने के बाद पता चल जाएगा कि कैसे बाड़ों की रहवासी रहते आ रहे हैं। सागर से संजय तिवारी की रिपोर्ट।